हेलो एवरीवन, मैं हूं अनिल, आपका दोस्त। आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Science Potli में। तो आज हम चर्चा करने वाले हैं जल विद्युत संयंत्र या Hydroelectric Plant. तो आज हम डिस्कस करेंगे जल विद्युत संयंत्र से क्या-क्या हानियां हैं और क्या-क्या लाभ हैं और जल विद्युत संयंत्र से कैसे बिजली का उत्पादन किया जाता है। जल विद्युत ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ता है, बांध बनाना पड़ता है या डैम बनाना पड़ता है, जिससे हम बहुत ज़्यादा मात्रा में पानी को या जल को रोक सकें, एक जगह एकत्रित कर सकें, जिसके बाद हम उसमें विद्युत ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए अगला प्रक्रिया अपना सकें। तो आइए देखते हैं। तो जल विद्युत उत्पन्न करने के लिए नदियों के बहाव को रोककर बड़े-बड़े जलाशयों के रूप में एकत्र कर लिया जाता है। उसके बाद उस जल को पाइप के माध्यम से बड़ी तेज़ी के साथ उस टरबाइन के ब्लेड पर डाला जाता है, उस टरबाइन के ब्लेड के ऊपर गिराया जाता है, जिससे क्या होता है, ब्लेड घूमने लगता है। जिससे क्या होता है, ब्लेड के घूर्णन से या ब्लेड के घूमने से क्या होता है, उसमें लगे जनित्र या जनरेटर के माध्यम से क्या होता है, विद्युत उत्पन्न होने लगती है, जिसे हम ट्रांसफार्मर में एकत्र कर लेते हैं। इसके बाद उसे पावर हाउस में भेज दिया जाता है सप्लाई करने के लिए। और ये क्या है, यह पूरी तरह क्या है, एक नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत है, अक्षय ऊर्जा स्रोत है, यह कभी समाप्त ना होने वाला स्रोत है। अब इसके बाद हम देखेंगे इसको डायग्राम के माध्यम से कि ये कैसे होता है। जैसे बांध से पानी को नीचे गिराया जाता है और जिससे टरबाइन घूमने लगती है और बिजली पैदा होती है। आइए एक बार इसका डायग्राम देख लेते हैं। तो देखिए, आप कभी ना कभी या कहीं ना कहीं बांध घूमने गए होंगे या डैम घूमने गए होंगे जहां जल विद्युत ऊर्जा का उत्पादन किया जाता है। तो वहां आपने देखा होगा बहुत बड़ा बांध होता है जिसमें क्या होता है, पानी बहुत ज़्यादा मात्रा में भरी होती है और ये पानी के पास एक गेट लगा होता है। कहीं कहीं चार गेट, पाँच गेट, छः गेट, बांध की जितनी क्षमता होती है उतनी ज़्यादा गेट लगी होती है। तो गेट लगाया जाता है। तो देखिए जलाशय भरा हुआ है, ये हो गया गेट, उसको बोलते हैं जल कपाट बोलते हैं। उसके बाद वहीं से क्या होता है, एक नीचे पाइपलाइन गिरता है जो हमको दिखाई नहीं देता है, पाइपलाइन गिरता है। पाइपलाइन के बाद क्या होता है आपका, ये यहाँ पे टरबाइन लगा होता है नीचे में, देखिए ये आपका पाइपलाइन हो गया और यहाँ ये टरबाइन लगा हुआ है, ये लाल रंग का मैंने बना दिया है ब्लेड इसका, ये टरबाइन लगा हुआ है, ऊपर मोटर लगा हुआ है। जब जल को यहाँ से कपाट उठा के छोड़ा जाता है तो बड़ी तेज़ी के साथ क्या होता है, जल ढाल की ओर बहती है। यहाँ जल जब होता है तो जल क्या होता है, जल जब एकत्रित होता है बांध के अंदर, बांध में जब जल एकत्रित होता है एक जगह, तो जल में क्या होता है, स्थितिज ऊर्जा होता है। तो इस जलाशय में या बांध में बिजली उत्पन्न करने के लिए या विद्युत उत्पन्न करने के लिए एक तरीका है जिसको अपनाया जाता है, जल की गति का उपयोग। जल की गति का उपयोग। बांध में जब जल एकत्रित होता है तो उसमें क्या ऊर्जा होता है, तो उसमें होता है पोटेंशियल एनर्जी होता है या स्थितिज ऊर्जा होता है, जो कि जल की स्थिति के कारण होता है। जल यहाँ पे शांत है, एक जगह एकत्रित है, तो इसमें क्या रहेगा, पोटेंशियल एनर्जी रहेगा या स्थितिज ऊर्जा रहेगा। इसी जल को जब हम ढाल में नीचे बहाते हैं तो उसमें क्या पैदा हो जाता है, गति पैदा हो जाता है, जिसको बोलते हैं kineticenergy.
तो पोटेंशियल एनर्जी से जब वो काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट होता है तो उसमें क्या होता है, एक ऊर्जा आ जाती है, एक ऊर्जा आ जाती है, जो वो ऊर्जा क्या होता है, जिसको बोलते हैं गतिज ऊर्जा बोलते हैं, उसी काइनेटिक एनर्जी बोलते हैं, गतिज ऊर्जा बोलते हैं। तो जल के बहाव में जो गति होती है और जो गति में जो ऊर्जा समाहित होती है या शामिल होती है, उसी के माध्यम से टरबाइन में लगा ब्लेड क्या होता है, घूमने लगता है तेजी से, और एक निश्चित गति तक पहुंचकर क्या होता है, बिजली उत्पन्न करने लगता है। और यह टरबाइन जो होता है, टरबाइन का ब्लेड जो होता है, शाफ्ट के माध्यम से जनरेटर जुड़ा जाता है या जनित्र से जुड़ा जाता है, जिसमें क्या होता है, बिजली पैदा होना चालू हो जाता है, जिसके माध्यम से क्या करते हैं, उसको ट्रांसफार्मर के थ्रू पावर हाउस या पावर ग्रिड को सप्लाई किया जाता है और वहाँ से फिर आम लोगों तक वो बिजली पहुँच पाती है। तो ये इसका प्रोसेस हो गया। अब यहाँ क्या होता है, टरबाइन जब घूमने लगता है तो उसका क्या होता है, यहाँ से पानी तो बाहर निकल जाता है, वो पानी जाता है आपका सीधा नदी में मिल जाता है। वो पानी कहाँ आता है आपका, नदी में मिल जाता है। उम्मीद करता हूँ डायग्राम के माध्यम से मैं आपको समझा पाया हूँ। संक्षिप्त रूप से एक बार और देख लेते हैं कि विद्युत उत्पन्न कैसे होता है जलाशय में एकत्रित जल से। तो देखिए, जलाशय में एकत्रित जल है, स्थितिज ऊर्जा है इसमें। जब इसको गेट से पाइप के माध्यम से छोड़ा जाता है ढलान में, ढाल की ओर, तो उसमें क्या होता है, स्थितिज ऊर्जा गतिज ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है। जिस ऊर्जा का उपयोग करके क्या होता है, इसका लगा जो ब्लेड है, जो टरबाइन में लगा ब्लेड है, वो तेज़ी से घूमने लगता है। एक निश्चित गति तक पहुंचने के बाद उसमें क्या होता है, बिजली उत्पन्न होने लगता है। उस बिजली क्या किया जाता है, पावर हाउस में एकत्रित किया जाता है और पावर लाइन के माध्यम से सप्लाई किया जाता है। ये था आपका जल विद्युत ऊर्जा का एक सामान्य प्रोसेस कि इसे कैसे उत्पन्न किया जाता है। अब आइए देख लेते हैं जल विद्युत संयंत्र लगाने के लाभ। तो इसमें कुछ लाभ भी हैं और हानियाँ भी हैं। तो सबसे पहले हम लाभ देखेंगे। तो आइए देखते हैं जल विद्युत संयंत्र लगाने के लाभ क्या हैं। सबसे पहले आप जान लीजिए, प्रदूषण रहित होता है, इसमें किसी प्रकार का पॉल्यूशन या धुआं नहीं निकलता। दूसरा, ये पर्यावरण के इसलिए क्या होता है, अनुकूल होता है। दूसरा देख लेते हैं, उत्पादन, प्रचालन एवं अनुरक्षण की लागत कम होती है। बिजली उत्पादन करने में और चलाने में और इसका मेंटेनेंस जो होता है काफ़ी कम होता है। और अन्य प्लांट की अपेक्षा Hydroelectric Plant जो होता है कम खर्चे में ही चल जाता है, कम खर्चे में ही विद्युत उत्पन्न करने लग जाता है। एक बार जब इसका सेटअप करते हैं, जब बांध बनाते हैं और इसका सिस्टम बैठाते हैं, उस समय एक बार खर्चा ज़रूर आता है, पर उसके बाद क्या होता है इसमें, ये बहुत ही कम खर्चे में आसानी से लंबे समय तक चल सकता है और विद्युत उत्पन्न कर सकता है। और इसी में तीसरा देखते हैं सिंचाई। सिंचाई के लिए किसानों को आसानी से जल मिल सकता है हर समय। दूसरा पेयजल आपूर्ति, जहाँ पानी की कमी हो पीने का, वहाँ इसके लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं इसको। पर्यटन और मत्स्य पालन, तो बांध जहाँ होगा आप देखे होंगे वहाँ पर्यटन स्थल बनाया गया है। जहाँ जहाँ बांध होते हैं हमारे देश में या विदेश में, वहाँ क्या होता है, पर्यटक बहुत सारे आते हैं और विशेषकर पर्यटन स्थल उसे बनाया जाता है।
और मत्स्य पालन, और जल एकत्रित हुआ तो वहाँ क्या किया जाता है, मछली भी पाला जाता है, जिससे वहाँ के लोगों को क्या हो, रोजगार मिल सके। तो ये सब क्या है, सहायक लाभ हैं इसके। बाकी मेन उद्देश्य तो इसका है कि बिजली पैदा करना। आइए देखते हैं अब इनसे होने वाले हानियाँ। हानि क्या क्या है। संयंत्र निर्माण की लागत क्या होती है, बहुत ज़्यादा होती है। मैंने पहले ही बताया आपको, संयंत्र जब बैठाते हैं, सेटअप लगाते हैं, तो उसका कॉस्ट बहुत ज़्यादा होता है ये, लेकिन वन टाइम होता है। दूसरा है जल आपूर्ति न होने पर ऊर्जा उत्पादन में कमी। जी हाँ, अगर बारिश समय पर नहीं हुआ और जलाशय में जल भराव कम हुआ तो क्या होगा, आप इससे ऊर्जा उत्पादन नहीं कर सकते, क्योंकि अगर पानी का स्तर कम रहेगा, जैसे जलाशय है मान लीजिए, गेट आपका इतना खुलना है, मिनिमम लेवल होता है उसका गेट खोलने का कि कितना पानी रहेगा तो गेट खोल सकते हैं, और इससे लेवल कम रहा तो आप कहाँ से खोलेंगे। तो जल का अगर लेवल कम रहेगा या बारिश कम होगा या पानी कम गिरेगा और जल भराव नहीं हो पाया तो क्या होगा, जिससे बिजली उत्पादन क्या होगा, पूरी तरह से प्रभावित होगा। तो ये इसका एक माइनस पॉइंट है, हानि है। अगला देख लीजिए, तीसरा है आपदा का खतरा। आपदा का खतरा कैसा आपदा, पानी ज़्यादा मात्रा में क्या होता है, अगर भरा आता है हमेशा डैम में, डैम को या बांध को इस तरह से बनाया जाता है कि वह कम से कम पचास साल सौ साल तक क्या हो, टिक सके। उस तो भी क्या किया था उसके बाद भी उसमें हर महीने उसको क्या किया जाता है, निरीक्षण किया जाता है डैम की निचली दीवारों को, जो कि जलाशय के डायरेक्ट संपर्क में होता है, उसको क्या किया जाता है, मेंटेनेंस किया जाता है। उसके बाद भी क्या होता है, ज़्यादा लोड पड़ने के कारण क्या होता है, वो टूट सकता है। तो उसको इस तरह से बनाया जाता है कि ना टूटे। फिर भी अगर कोई हादसा अगर हो जाता है, इंसानी भूल के कारण कुछ हादसा हो जाता है, तो वहाँ बहुत बड़ी क्षति होती है। दूसरा है भूकंप जैसी प्राकृतिक घटना। मान लीजिए बाई चांस भूकंप आ गया, बहुत तेज भूकंप रहा उस एरिया में, तो दीवारें क्रैक होकर फट सकती है और जिससे जान माल का खतरा हो सकता है। तो ये कुछ इसके हानियाँ हैं। तो जल विद्युत ऊर्जा या Hydroelectric Plant के द्वारा कैसे बिजली उत्पन्न किया जाता है, ये भी हमने चर्चा किया। तो आप सभी को आज का वीडियो कैसा लगा? यदि मेरा वीडियो आप सभी को पसंद आता हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। मेरा वीडियो देखते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।